जहिन दोस्तों ये बसाओ गाओं है और ये बसाओं पंचायत में पड़ता है जो गुरिया कोठी का अंटरगात आता है प्रखंड में हे और यहाँ पे रोड का ही कि इतना बत्तर है यहाँ पे तकरिबन हमें लग रहा है कि कुछ यही मैं मैंन रूट ने खनेक्टेड है और यहां पर पानी रोड पर इतना जमका हुआ है और इस रास्ते से हमें लग रहा है कि बिधायक जी और इस पंचायत के मुखिया जी भी जाते होंगे और यह देखते होंगे कि हमारे पंचायत का इतना बतर हाल है और इस रोड पर इतना पानी लगा है इस रोड से अगर कोई अगर इस गाउं में शाधी बीवा पड़ता ओगा तो कैसे लोग आते होंगे जाते होंगे हमें तो पता नहीं के अस्तानिय लोग इलोग इफ़ेंगे इथानियों लोग नहीं हैं भाई है नहीं बताएंगे कुछ भाई इतरा आईएगा यहां पर पानी कितनी दिनों से लगा हुआ है छे साथ साल से महिना से दिन से लगा है छे साथ दिन से पानी इतना लग गया है हमें तो नहीं लग रहा है कि छे साथ दिन से पानी भाई इतना लगा होगा और यहां के अस्थानियों लोगों का क्योंना है जी जी और यहां के मुख्या जी और बिधाय को था कोई स्वंपर्यती कुम्प्लेन नहीं किया गया इस रोट के लिए अब एक बार साफ हुआ था अच्छा जैसे आप देख रहे हैं कि नितिश कुमार जी का जो योजना है नौल जौल और नौला का वो पारित है और लेकिन इस पंचायत में नाला की विवस्ता क्यों नहीं है और यहां के अस्थानिय लोग ही बताएंगे और यह आप अपने नजर से देख रहे हैं और वीडियो में को मेंट कर जरूर बताएगा यहां के अस्थानिय लोगों का दोस है या फिर अस्थानिय पंचायत के मुख्या का दोस है या फिर प्रखंड के बिधाय के अंतरगाओत आएं बिधान सभा की बिधाय का दोस है